और बच्चे बड़े पुरअमन तौर पर बैठे हुए थे, कोई हंगामा नहीं था। बड़े सब अंदाज में जो पढ़े लिखे लड़कों का मामला होता है उसमें लड़कियां भी थीं, विकलांग बच्चे भी थे, लड़के भी थे। और नतीजा कि पुलिस आई एकाएक उन पर और डंडे चलाना शुरू कर दिए, है ना। पुलिस ने बाजू पकड़ के कहा कि साहब इन लोगों को थाना लेके चलिए, है ना। मजिस्ट्रेट थे वहाँ पर। मामला यह है कि ठीक है, उन बच्चों के साथ ये जो जुल्म हुआ है, लोकतंत्र में क्या अपने हक को मांगना जुर्म है? बलपूर्वक इन बच्चों को जगह खाली कराई गई है। हम जल्द से जल्द इन बच्चों की बहाली का मुतालबा करते हैं और जिन बदतमीज़ अफसरों ने इस तरह की हरकत की है उस पर कार्रवाई हो, उस पर इंक्वायरी हो। और ख़ास करके मैं bihar की सरकार से मुतालबा करूंगा कि लोकतंत्र की जननी रही है bihar, और लोकतंत्र की दमन का काम ये मत कीजिए। और पुलिस ठीक है, चोर और डाकू तो नहीं थे, लुटेरे तो नहीं थे ना।
नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation। आज एआईएमआईएम के विधायक को गर्दनीबाग थाना पुलिस ने आज गिरफ्तार कर लिया था। आखिर क्या है मामला, क्यों गिरफ्तार किया गया? हालांकि बाद में आधे घंटे बाद उन्हें छोड़ दिया गया। आ, सर, क्या हुआ था गर्दनीबाग में ऐसा कि आप लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया था?
देखिए, कल ही से bihar के टीईटी उत्तीर्ण अभ्यर्थी वो अपने मुतालबात के लिए कि साहब हमने एग्ज़ाम पास कर लिया है और bihar में लाखों शिक्षकों की जगह खाली पड़ी है और हाई कोर्ट ने हमारे फेवर में फ़ैसला दिया है कि जल्द से जल्द हमारी काउंसलिंग कराई जाए। सरकार ने आश्वासन दिया, इलेक्शन से पहले इन लोगों को यकीन दिलाया, इनका वोट भी लिया, इनको ठगने का काम किया। अब जब ये जाते हैं तो इनको इनकी बात नहीं सुनी जा रही है। तो लोकतांत्रिक तौर पर इन्होंने बाज़ाब्ता परमिशन लेकर धरने में बैठे और आज पाँच बजे तक उसके धरने की अवधि थी। और नतीजा ये हुआ कि चार बजे ही पुलिस आई और बच्चे बड़े पुरअमन तौर पर बैठे हुए थे, कोई हंगामा नहीं था। बड़े सब अंदाज में जो पढ़े लिखे लड़कों का मामला होता है उसमें लड़कियां भी थीं, विकलांग बच्चे भी थे, लड़के भी थे। और नतीजा कि पुलिस आई एकाएक उन पर और डंडे चलाना शुरू कर दी और उसमें दर्जनों बच्चे हमारे वो हो गए, ज़ख्मी हो गए हैं, खून बहता हुआ हमने देखा, है ना। जो माजूर बच्चे थे हमारे, हैंडीकैप थे, उन बेचारों को सीने के बल भागते हुए हमने देखा। बेटियां हमारी रो रही थीं और हम लोग थे तो हम लोग के साथ भी पुलिस ने बदसलूकी किया, है ना। पुलिस ने बाजू पकड़ के कहा कि साहब इन लोगों को थाना लेके चलिए, है ना। मजिस्ट्रेट थे वहाँ पर। मामला यह है कि ठीक है, उन बच्चों के साथ ये जो जुल्म हुआ है, लोकतंत्र में क्या अपने हक को मांगना जुर्म है? और bihar जो शिक्षा जगत को बिल्कुल चौपट करके रख दिया एनडीए की सरकार ने, और नीतीश कुमार जी के पंद्रह साल के दरमियान में शिक्षा को इन्होंने रसातल तक, कब्रिस्तान तक पहुंचा दिया है। और ऐसे वक्त में जो बच्चे हमारी तालीम की बात करें, उनतीस लाख को नौकरी देने की बात आपने कही थी, ये लाख भर बच्चे होंगे और यहाँ पर डेढ़ दो लाख से ज़्यादा जगह खाली पड़ी हुई है। bihar के विकास की बात करने वाली सरकार, और पुलिस में और इनके जो मजिस्ट्रेट हैं इनको कितना बदतमीज़ बना दिया गया है कि विधायकों का प्रिविलेज भी बाकी नहीं रह गया। बल्कि हमारे गठबंधन के नेता थे हमारे भाई फजल इमाम साहब, जो कौमी जनरल सेक्रेटरी हैं रालोसपा के, वो थे, हमारे एमएलए जनाब भाई इजहार असफी साहब थे। हम लोग के तारुफ के बावजूद भी पुलिस ने हम लोगों को आधे घंटे तक डिटेन किया। हम लोग ने चलो जहाँ ले चलना है चलो, लेकिन इन बच्चों पर क्यों जुल्म कर रहे हो?
है ना? इनका क्यों खून बहा रहे हो? इनकी बात तो सुनो, इनके पास परमिशन की कभी देखने के लिए तैयार नहीं है। ये बड़ा जुल्म किया, आधे घंटे तक पुलिस ने घेरेबंदी में हम लोगों को रखा।
आधे घंटे तक
हम लोगों ने कहा कि चलो जहाँ चलेंगे, हम लोग बात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन कोई बात नहीं सुनी गई। बलपूर्वक इन बच्चों को जगह खाली कराई गई है। हम जल्द से जल्द इन बच्चों की बहाली का मुतालबा करते हैं और जिन बदतमीज़ अफसरों ने इस तरह की हरकत की है उस पर कार्रवाई हो, उस पर इंक्वायरी हो। और ख़ास करके मैं bihar की सरकार से मुतालबा करूंगा कि लोकतंत्र की जननी रही है bihar, और लोकतंत्र की दमन का काम ये मत कीजिए। और पुलिस ठीक है, चोर और डाकू तो नहीं थे, लुटेरे तो नहीं थे ना, रुपेश कुमार को मर्डर करने वाले तो नहीं थे ना। अगर पकड़ना है, डंडे चलाना है तो उन पर चलाओ ना, जो लोग बैंक लूट रहे हैं उन पर चलाओ ना, जो लोग जो लोग जो लोग गुलनाज की इज्जत लूटी है उनको गिरफ्तार करो, उन पर डंडे चलाओ ना।
चलिए
लेकिन मामला यह है कि पढ़े लिखे बच्चों पर, नौकरी के नाम पर, शिक्षा के नाम पर ये डंडे चलाना कहीं से भी वो नहीं है। ये नीतीश कुमार जी की सरकार का शायद जवाल का वक्त आ गया होगा, शायद इस तरह का कार्रवाई करवा रहे हैं।
सर, आपको भी डिटेन किया गया था, आधे घंटे तक थाने में रखा गया था।
हाँ, हम हम थे और हमारे साथ ए I am am के दो दो विधायक अख्तरुल ईमान साहब और इज़हार आसफी साहब थे।
हाँ हाँ बिल्कुल।
हम लोग टी ई टी के अभ्यर्थियों का राष्ट्रीय लोक समता पार्टी और माननीय उपेंद्र कुशवाहा लगातार समर्थन कर रहे हैं कि उन अभ्यर्थियों को, क्योंकि उनमें योग्यता है और bihar के स्कूलों में की हालत, खासकर सरकारी स्कूलों की जो हालत है, जिस बदतर स्थिति में, उसमें बेहतर शिक्षा के लिए ज़रूरी है कि इन योग्य शिक्षकों को वहाँ बहाल कर bihar के बच्चों का भविष्य बनाया जाए। और जिस तरह की बदसलूकी और बर्बरता, लाठीचार्ज की उन जो जिनके हाथों में कलम होना चाहिए, जो पठन पाठन का काम करना चाहिए, अगर वो सड़कों पर उतर कर आंदोलन कर सकते हैं तो सरकार की नीयत और नियति दोनों को समझा जा सकता है। सरकार ने इन बच्चों को आंदोलन के लिए मजबूर किया है, जबकि कोर्ट ने बाकायदा इनको सालों तक मशक्क़त के बाद मंत्री से लेकर संतरी और कोर्ट के दरवाजे खटखटाने के बाद उनको नौकरी पे बहाली के लिए करीब चौरानवे हज़ार शिक्षकों को कब पद खाली है उनको भरने को कहा है, और वो सिर्फ इतनी ही तो मांग कर रहे हैं कि काउंसलिंग का डेट दीजिए और हमें नौकरी के लिए नौकरी के नियुक्ति पत्र दीजिए। इसकी बहाली के लिए भी अगर वो इसके लिए भी अगर लाठी चार्ज करते हैं तो मुझे लगता है कि इस सरकार को शिक्षा को लेके बहुत संवेदनहीन है, बहुत उस पर बेहिस है और उसे bihar के बच्चों के भविष्य से कोई मतलब नहीं है।
चलिए, ये थे अख्तरुल इमाम और फजल इमाम मलिक, जिन्हें कि आधे घंटे तक थाने में डिटेन किया गया, हालांकि बाद में इन्हें छोड़ दिया गया। साथ ही आपको बता दें, कोचाधामन के विधायक, एआईएम के विधायक थे, उन्हें भी डिटेन किया गया था थाने में। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही, आप देखते रहिए News4Nation.